Acidity एक आम समस्या जिससे हर दूसरा आदमी पीड़ित है। तो अगर आप इस video को देख रहे हैं तो आप ये ज़रूर जानना चाहते होंगे कि क्या है इंस्टेंट ट्रीटमेंट ऑफ acidity, कि आप कैसे इंस्टेंटली acidity को मिटा सकते हैं। तो आप ध्यान से सुनिए। देखिए, acidity हो रही है एसिड के लेवल बढ़ जाने से, यानी कि हमारे पेट में, स्टमक में एसिड बनता है जिसका लेवल अगर बढ़ जाता है तो वो acidity कर देता है, यानी कि वो एसिड ऊपर की तरफ मूव करने लगता है फूड पाइप की तरफ और जलने वाली सेंसेशंस यानी कि बर्निंग सेंसेशंस कॉज करता है। तो आप उस एसिड को न्यूट्रलाइज करने के लिए या तो आप कोई एंटा एसिड ले सकते हैं, जैसे किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको acidity के लिए या तो कोई पिल मिल जाएगी या फिर कोई सिरप मिल जाएगा जिससे आपका जो acidity वाली प्रॉब्लम वो इंस्टेंटली सॉल्व हो जाएगी। या फिर आप घर में बेकिंग पाउडर या बेकिंग सोडा को पानी में मिला के पी सकते हैं, लगभग हाफ टी स्पून, जिससे भी आपकी acidity मिट जाएगी। लेकिन अब मेरा एक सवाल है आपसे, क्या आपको एक क्विक और इंस्टेंट और टेम्परेरी सॉल्यूशन चाहिए acidity का या फिर एक परमानेंट सॉल्यूशन? अगर आपका जवाब है कि आपको परमानेंट सॉल्यूशन चाहिए तो आप इस video को आगे देखते रहिए, क्योंकि मैं आपको आगे बताने वाला हूं क्या है acidity का असली कारण, किस वजह से ये होती है और कैसे आप इसको परमानेंटली ट्रीट कर सकते हैं। पर आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि अगर आपको English लैंग्वेज ज़्यादा प्रेफर होती है इन कंपेयर टू हिंदी, तो आप इस video को सेम टू same English में देख सकते हैं मेरे दूसरे चैनल डिजीज़ मीडिया पर जाकर। Video का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर आप इस video को English में देख सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं Aagam Singh Sisodiya, स्वागत है आप सभी का। देखिए, acidity का जो मुख्य कारण है वो है बॉडी का वहम, यानी कि हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ये वहम हो जाता है, गलतफहमी हो जाती है कि उसने ज़्यादा खाना खाया है, कि हमने ज़्यादा खाना खाया है और उसके हिसाब से वो ज़्यादा एसिड रिलीज़ करता है। इसकी वजह से वो ज़्यादा एसिड हमारे स्टमक में घूमता है और यहाँ ईसोफेगस के यहाँ पर आके फूड पाइप में आके जलन करता है और बर्निंग सेंसेशंस करता है। तो इसको आप एक एग्जाम्पल से बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। देखिए, अगर मान लीजिए आप एक प्लेट भर के खाना खा रहे हैं, एक प्लेट अगर आपने खाना खाया बिल्कुल नॉर्मल मिर्च मसाले के साथ, उसको हमने बॉडी के अंदर डाला, पेट के अंदर गया खाना, पेट ने एनालाइज किया कि इतना खाना आया है, उसके हिसाब से उसने एसिड रिलीज़ कर दिया ताकि उस एसिड से वो खाना ढंग से डाइजेस्ट हो जाए। ठीक है, एक नॉर्मल कंडीशन जिसमें नॉर्मल मिर्च मसाले थे। लेकिन अगर उसी जगह आपने उसी थाली को सेम टू सेम लिया, लेकिन उसमें ऊपर से और मिर्च मसाले डालिए जो कि लगभग दूसरी थाली के बराबर थे, यानी कि आपने दो थाली के बराबर का जो मिर्च मसाला था वो एक ही थाली में डाल लिया तो और फिर उस खाने को खा लिया, तो बॉडी को क्या लगेगा कि इस व्यक्ति ने दो थाली खाना खाया है, दो प्लेट खाना खाया है, और अब बॉडी दो प्लेट खाने के बराबर एसिड रिलीज़ करेगी, जबकि खाया व्यक्ति ने सिर्फ एक के बराबर है। तो वो खाना जितना हमने खाया वो तो डाइजेस्ट हो जाएगा, लेकिन बचा कुछ एसिड जो दूसरी थाली के बराबर का था वो घूमेगा और acidity करेगा। एक और दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ। कई लोगों का क्या रूटीन होता है कि सुबह खाना खा लिया और डायरेक्ट शाम को खाना खाएंगे।
बीच का इतना बड़ा फासला होता है कि बीच में उनके पेट में चूहे कूदने लगते हैं। वो चूहे कुछ और नहीं होते हैं, वो ये एसिड ही होता है जो कि बॉडी के अंदर कूदने लगता है। और इस टाइम पे लोग क्या करते हैं, एक और बड़ी गलती करते हैं कि या तो चाय पी लेंगे या कॉफ़ी पी लेंगे, इतनी सी उस चाय कॉफ़ी को पी लेंगे, फिर उसमें उसकी वजह से बॉडी को वापस से गलतफहमी होगी, क्योंकि चाय और कॉफ़ी में होता है कैफ़ीन। कैफ़ीन एक बहुत ही हाई एनर्जी रिच फूड है या ड्रिंक बोल लीजिए, जो कि हमारी बॉडी के अंदर जैसे जाएगा तो बॉडी को लगेगा बहुत एनर्जी रिच फूड आया है, तो इसको डाइजेस्ट करने के लिए हमको ज़्यादा एसिड रिलीज़ करना पड़ेगा। तो बॉडी ज़्यादा एसिड रिलीज़ करती है और फिर वापस से acidity हो जाती है। तो अब क्या है सॉल्यूशन? देखिए, सॉल्यूशन जो मैंने कारण बताया उसी में छिपा हुआ है। तो सबसे पहली चीज़ तो आपको ज़्यादा मिर्च मसाले वाली चीज़ें लेनी ही नहीं है। जितना उस खाने को चाहिए मिर्च मसाला उतना ही लें, ताकि ये बॉडी को गलतफहमी होना बंद हो जाए। दूसरी चीज़ कि आपको खाने के बीच में इतना बड़ा फासला नहीं रखना है कि सुबह खा रहे हैं, शाम खा रहे हैं, बीच में कुछ नहीं खा रहे हैं तो वो चूहे कूद रहे हैं और acidity हो रही है, तो वो नहीं होना चाहिए। आपको बीच में पैकेट्स के फॉर्म में खाना खाना है, तीन-तीन घंटे के गैप में खाना खाना है। खाने से मतलब ये नहीं कि आपको पेट भर भर के खाना है, आप सैलेड ले सकते हैं, आप किसी तरह के ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, लेकिन तीन-तीन घंटे में आप बीच-बीच में कुछ खाते रहेंगे तो ये acidity की प्रॉब्लम नहीं होगी। तीसरी चीज़ ये कि आपको जब भी चाय कॉफ़ी भूखे पेट लेनी पड़े तो उसके साथ कुछ भी सॉलिड चीज़ ज़रूर खाएं, जैसे बिस्किट हो गया, टोस्ट हो गया, क्योंकि वो एसिड रिलीज़ होगा तो उसको यूटिलाइज़ करने के लिए कुछ चाहिए, ताकि अगर वो बिस्किट या टोस्ट होंगे उसके साथ चाय के साथ, तो वो जो एसिड पेट में acidity कर रहा है अब वो न्यूट्रलाइज हो जाएगा, क्योंकि वो एसिड कंज्यूम हो गया उस बिस्किट और टोस्ट को डाइजेस्ट करने में। और एक और चीज़ कि ज़्यादा ओवर ईटिंग ना करें, क्योंकि कई लोग क्या करते हैं, जैसे मैंने बताया सुबह खाएंगे शाम खाएंगे, अब वो भर भर के खा रहे हैं तो उससे भी क्या होगा, acidity होने लगेगी। तो इस चीज़ को भी अवॉइड करने की कोशिश करें। तो ये थी वो छोटी सी जानकारी कि आप कैसे टेम्परेरी भी acidity को मिटा सकते हैं और परमानेंट भी आप acidity को मिटा सकते हैं। तो I hope कि आपको इस video से कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर मिली होगी। अगर आपको ये video किसी भी तरह हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ video को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ, ताकि ये video जागरूकता फैला सके उन लोगों के साथ जो acidity से पीड़ित हैं। और अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाकर ऑल पे क्लिक कीजिए, ताकि इस तरह के वीडियो नोटिफिकेशंस आपको आगे भी मिलते रहें। तो आज के लिए कुछ इतना ही, फिर मिलते हैं अगले video के साथ।